जीतू का। गेंदबाज का नाम ही है जीतू। मैं जीतू? हाँ हाँ Jeetu. Right over the wicket गेंदबाजी करते हुए पहली गेंद। अब इतना रन नहीं बनेगा यहाँ पे। फ्लड लाइट्स में अक्सर जो स्कोर देखने को मिल रहा था इसके पहले दिन में, या बन भी सकता है। बहुत अच्छी गेंदबाजी, कंधे का अच्छा इस्तेमाल, शॉर्ट पिच पटकी हुई गेंद, लेकिन आप स्टंप के बाहर वाइड का इशारा अंपायर का। दो गेंदे डॉट कराने में कपिल के सामने बिल्कुल कामयाब हुए हैं जीतू NAVKAR CHALLENGERS के। वाइड का इशारा, हाँ गेंदे डॉट ही वो कही जाएंगी, वाइड अतिरिक्त खाते में जुड़ेगा जरूर। ये गेंद भी वाइड, वाइड के साथ दो रन टीम के खाते में जुड़ते हुए बल्लेबाज कपिल को अभी भी खाता खोलना है। दिवारात्रि का ये मुकाबला, अम्बेश कप का ये मुकाबला, सीजन पांच का ये मुकाबला, पहला सेमीफाइनल। नीचे रहते हुए गेंद, बल्ला जरूर चला है, गेंद जा रही थी स्लिप के क्षेत्र में, फील्डर मौजूद, अच्छी फील्डिंग करते हुए डॉट गेंद होती हुई बहुत शानदार गेंदबाजी करते हुए इस समय गेंदबाज जीतू। अम्बेश कप लीग बीस चौबीस का पहला सेमीफाइनल मुकाबला, टॉस जीतकर गेंदबाजी करने का फैसला NAVKAR CHALLENGERS का बिल्कुल सही साबित होता हुआ, बिल्कुल बात करके रख दिया है गेंदबाज जीतू ने बल्लेबाज कपिल को। ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल हाथों में हथकड़ियां, पैरों में बेड़ियां डाल करके चारों खाने चट कर दिया गया हो बल्लेबाज को। अब जाकर के थोड़ा से विनीत वहां पर समझाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन कपिल ने यहां पर बल्ला बदला। पहले डेढ़ किलो के बल्ले से खेल रहे थे, अब ढाई किलो वाला बैट उठा लिया है, शायद उससे काम बने। अच्छे बैट्समैन हैं ये कपिल, तभी तो ओपनिंग में आते हैं। उनसे आज सेमीफाइनल में बड़े रन की उम्मीद भी है, लेकिन चार ओवरों का मुकाबला है तो डॉट गेंदें आप नहीं खेल सकते, ये भी बात सही है। फील्डर तैयार, बॉलर तैयार, दुधिया प्रकाश, कृत्रिम रोशनी। और शाम का समय है तो बादल की तरफ जब नजर पड़ रही है तो ऐसा लग रहा है कि बादल बिल्कुल छाए हुए जैसे लग रहे हैं। हालांकि चांद, जिन्हें चंदा मामा कहते हैं प्यार से बच्चे, आसमान में नजर आते हुए DBN LIVE के लाइव के सौजन्य से लाइव टेलीकास्ट आप तक पहुंच रहा है। हमारे जितने भी स्पॉन्सर हैं उनका तहे दिल से शुक्रिया। Powered by Shah Bhagwati Lal Panna Lal and company, Zaveri Bazaar, जो कि हमारे टी शर्ट के भी स्पॉन्सर हैं। गेस्ट वेलकम से दीपक इटोदिया, ऋषभ इटोदिया। इस बीच गेंदबाज तैयार, फुल टॉस बना लिया और गेंद को खेल दिया। वन बाउंस के बाद स्क्वायर लेग बाउंड्री के बाहर जाती हुई गेंद चार रन के लिए श्रीनाथ ज्वेलर्स चौक का।
वाटर एंड हाई टी के हमारे स्पॉन्सर देवेंद्र सिंह राजपूत सनगोल्ड। हंसी के पीछे का राज हमारे कमेंट्री में जो बैठे हैं हम समझ सकते हैं, आप समझ सकते हैं। मॉर्निंग ब्रेकफास्ट के स्पॉन्सर मुकेश पामना जी, प्रकाश पामना जी। स्कोर अभी भी छह पे रुका हुआ। ग्राउंड स्पॉन्सर राजेश कुमार रोशनलाल जी मादरेचा विरार, आपका बहुत बहुत अभिनंदन। इस बीच गेंदबाज तैयार है, फुलर लेंथ की गेंद थी, बल्ले पे आई नहीं ठीक प्रकार से, लेकिन गई जरूर है। लॉन्ग के फील्डर मिडॉन के छत से गेंद को फील्ड करते हुए सिंगल यहां पर मिलता हुआ दूसरे रन की कोशिश कर रहे थे बल्लेबाज, लेकिन साथी खिलाड़ी ने मना किया। पहला ओवर समाप्ति, ओवर की समाप्ति के बाद पहले बल्लेबाजी करते हुए पहले सेमीफाइनल में टॉस हार करके खारघर इलेवन की टीम ने बना लिए हैं कुल सात रन बिना किसी नुकसान के। लंच के sponsor Jatin Prajapati ji, Magica hardware. Dinner के स्पॉन्सर हनी मेहता। ये मेहता कुछ नहीं कहता, हनी मेहता कितना अच्छा नाम है सर का। राजेंद्र गोल्ड, श्री नाकोड़ा ग्रुप। सात रन बने अभी तक। बॉलर नेम, बॉलर्स नेम। बहुत समस्या यही होती है कि जब टीमें खेलने के लिए आती हैं उनके पास ट्वेल्थ में नहीं होते हैं तो नाम जानना बहुत मुश्किल होता है। एटलीस्ट बॉलर का नाम आप बता दीजिए। नयन। और जैसे कोई कैच वैच लेगा, रन आउट करेगा, आप नाम बता दीजिएगा सर, अन्यथा बाद में आप बोलेंगे कि कैच इन्होंने लिया, नाम इनका आया। डिनर के sponsor Honey Mehta ji, cricket equipment Pankaj Rajmal ji Madrisha, toss के बॉस भगवती ज्वेल्स यानी कि कमल जैन जी। कमल भाई बहुत बहुत स्वागत, सुबह से आप यहाँ पर बने हुए हैं। इस बीच खेलना चाहते हैं स्क्वायर लेके छत में, बैकवर्ड स्क्वायर लेके छत में गेंद गई, सिंगल यहाँ पर मिल जाएगा। डीजे स्पॉन्सर तुलसी इलेवन मलाड की टीम। यूट्यूब के स्पॉन्सर राम रतन ज्वेलर्स यानी कि रतन सिंह आग लगा देंगे। और सिक्स के स्पॉन्सर दिनेश जी, भंवरलाल जी वडालमिया, चंदन प्लाईवुड। और फोर के स्पॉन्सर श्रीनाथ ज्वेलर्स आशीष जी संघवी। आप सभी महान भावों का तहे दिल से शुक्रिया, अभिनंदन। इस बार फुल टॉस गेंद हाथों में खेल बैठे, लेकिन नो बॉल का इशारा, आसमान से गिरे खजूर पे अटके, यही तो है क्रिकेट के लटके झटके। अगर ऑर्गेनाइजिंग टीम की बात किया जाए, इस अम्बेश ग्रुप की बात किया जाए, भावेश मादरेचा जी, अखिलेश कर्नावत जी, जय किशन मादरेचा जी, अमित कर्नावत जी, आशीष सेठिया जी। इस बीच गेंदबाज तैयार, नीचे रहती हुई गेंद, बल्ला चला, गेंद बल्ले पे आई नहीं, डॉट गेंद होती हुई। भरत संघवी जी, अंकित संघवी जी, महावीर पोखरना जी, मनीष सिंघवी जी। और सपोर्टर की अगर टीम की बात किया जाए तो गणपत बापना जी, दीपक कोटीपोड़ा जी, पीयूष वागरेचा जी, पवन पामेचा जी, हितेश कछारा जी, सुमित वडाला जी। अब चलते हैं इस सेमीफाइनल की तरफ, जहां पर खारघर की टीम इस समय बल्लेबाजी करने के लिए उतरी है।
दूसरा ओवर चल रहा है, रन ज़्यादा नहीं बने हैं, मात्र स्कोर बोर्ड पे नौ रन लगे हैं। कारगर खारघर की टीम थोड़ी सी मुसीबत में है। क्या अच्छी गेंदबाजी यार करा दिया था, तरकस से जो तीर निकला, शब्द वेदी बाण निकला, उसका बल्लेबाज के पास कोई जवाब नहीं था। बल्ला ज़रूर चला लेकिन धूल उड़ी वहाँ पर और कुछ नहीं हुआ। बाल बाल बचे। नौ, दूसरा ओवर चल रहा है, गेंदबाज है नयन। तीन अक्षर का मेरा नाम उल्टा सीधा एक समान नाम नयन। इस बार आप स्टंप के बाहर के गेंद, वाइड का इशारा आता हुआ। नाम ही नयन है और नयन जो होते हैं ना, नयनों में बड़ा प्यार होता है। दोनों सुबह साथ साथ खुलते हैं, जागते हैं, दिन भर साथ साथ देखते हैं, रात को साथ साथ सो जाते हैं। सुख होता है तो हंस लेते हैं, दुख होता है तो रो लेते हैं, लेकिन क्या अटूट प्रेम है इन नयनों के बीच का, जो कभी एक दूसरे को प्रत्यक्ष रूप से, डायरेक्ट रूप से देख नहीं पाते। निस्वार्थ अगर प्यार है किसी का तो इन दोनों आँखों का, इन दोनों नयनों का, जिन्हें नेत्र भी कहा जाता है, जिन्हें चक्षु भी कहा जाता है, क्योंकि ये एक दूसरे को कभी देखते नहीं है प्रत्यक्ष रूप से। मैं आईने की बात नहीं कर रहा हूँ, आईने की बात होती है तो बात प्रकाश की होती है। मुश्किल है इनके दिल की भावनाओं को भापना, ये है प्रकाश पामना। प्रकाश जी बहुत बहुत स्वागत आपका। दिन भर में कई बार हम लोग आपको याद कर रहे थे प्रकाश भाई। स्कोर ग्यारह, कितने? बारह, तेरह, तेरह रन। दूसरा ओवर चल रहा है। नयन की बड़ी तारीफ हुई, लेकिन नयन थोड़ा सा दिशा से भटक रहे हैं। फुलटॉस गेंद, कितनी तेजी थी गेंद में, बल्ले पे लगी तो बल्लेबाज भी झुक गए। कपिल के खाते में डॉट गेंदे बहुत है, रन छह है और विनीत भी तीन गेंद पे केवल एक रन बनाए हैं, लेकिन अच्छे बैट्समैन दोनों हैं। दोनों अगर थोड़ा खड़े रह गए, लेकिन कब तक खड़े रह गए, रन तो बनाना पड़ेगा अब। खारघर को बड़े शॉट की दरकार है, लेकिन क्या गेंदबाजी है। खारघर को बड़े शॉट की दरकार है, लेकिन देश में तो मोदी सरकार है। ओवर समाप्त हुआ, ओवर समाप्त हुआ, दो ओवर तेरह, दो ओवर की समाप्ति के बाद तेरह रन, विकेट भी नहीं गिरे हैं, रन भी नहीं बने हैं। खारघर की टीम मुश्किल स्थिति में फंसी हुई है। बॉलर नेम कोई ट्वेल्थ मैन है क्या NAVKAR CHALLENGERS का? सर नाम बताइए ना। Ketan, thank you Ketan. Prakash Pamna ji मंच पे आए। प्रकाश पामना जी का सामना जब भावेश से हुआ तो भावेश भाई ने कहा पहले आपका स्वागत, और स्वागत उनका आ, भावेश भाई, भावेश भाई तिलक अखिलेश भाई लगाएंगे, सबसे प्यारे दोस्त हैं इनके, इनके बीच में अटूट रिश्ता है। और हाँ हाँ वहां पर अंगवस्त्र
स्कोर बता दिया करो, इन पर तीन बार बोल चुका है।
स्कोर बता रहा था, नहीं सुन क्या बोला जाए, कुछ नहीं, जो टीम कोई भी टीम है ना, थोड़ा सा हाँ यहाँ पर विकेट होते होते बच गया। चौदह रन। स्वीप करने की कोशिश, वाइड का इशारा अंपायर का। चौदह वर्ष का वनवास हुआ था प्रभु श्री राम को, लेकिन यहाँ चौदह से पंद्रह हो गए हैं। लेकिन चार ओवरों का मुकाबला, तीसरा ओवर भी चल रहा है। अच्छी गेंदबाजी हुई है, मैं तो कहूंगा अभी तक बिल्कुल बात करके रखा गया है बल्लेबाजों को। मिड विकेट के क्षेत्र में खेलकर दूसरे रन के लिए दौड़ पड़े हैं। रन आउट का खतरा यहाँ पे जाना पड़ेगा। अंपायर वन शॉट या क्या इशारा है? तो कोई रन नहीं। बैठे थे पंगत में, ना दाल मिली ना बाटी, चप्पल हो गई गायब। दूसरे रन की मांग, पहला रन भी शॉर्ट और उसके बाद दूसरे रन पे रन आउट। क्या बात है दीपक भाई, बहुत बहुत स्वागत आपका। ट्वेंटी फोर सेवन, हाँ ऑनलाइन, क्या बात है, क्या बात है विनोद भाई।
हम ना करते नहीं है बाबा।
पंद्रह रन अभी तक बने हैं।
Twenty four seven D के भाई यानी कि दीपक कोटीफोड़ा डी के भाई को आप देख रहे हैं। मैच का लुत्फ आप उठा सकते हैं फेसबुक लाइव पे। ट्वेंटी फोर सेवन नाम दिया गया है डी के भाई की तरफ से, ये आपके लिए व्यवस्था की गई है। सोलह रन अभी तक बने हैं और बहुत मुश्किल की स्थिति है इस समय खारघर इलेवन की। ये शॉट अच्छा है और छह रन। बाउंड्री के बाहर किसी ने एक हाथ से कैच पकड़ा क्या? किसने किसने पकड़ा? हाँ, नाम बताइए, नाम। आ? सोहन सिंह। सोहन सिंह के लिए जोरदार तालियां। और अगले अगले अम्बेश कप में एक स्पॉन्सरशिप इनकी तरफ से भी। अब तालियां नहीं बज रही है। दीपू भाई की तरफ से एक सौगात मिलेगी, वो क्या होगी दीपू भाई सस्पेंस रखे हैं। एक विकेट का पता नहीं यहाँ पे, बल्ले के ऊपरी हिस्से पर गेंद, विकेट कीपर ने शानदार कैच लिया। विकेट कीपर का नाम सर? नेक्स्ट मैच का टॉस आशीष, आशीष भाई। दूसरा semifinal Ambesh eleven versus Adeshwar eleven. Ambesh और Adeshwar, yes. Batsman name Nirmal. Run कितने बने हैं? रन क्योंकि भाई अगर नहीं बताया तो पूछा जा रहा है। बाईस, सोलह से बाईस पर पहुंचा स्कोर, सिक्स लगा के बल्लेबाज आउट हुए। अच्छी बैटिंग कर रहे थे। विनोद जी आप मंच पे जाएं। विनोद भाई आप मंच पे जाएं। विनोद भाई सेमीफाइनल का मैच है, आप ज्वाइन करें कमल जी को। लास्ट ईयर हमने महावीर भाई की बल्लेबाजी भी बहुत शानदार देखी थी, बड़े सिक्स लगाए थे इन्होंने।
बॉलर नेम पूछो ना।
Bowler name sir Nilesh, yes thank you. चौथे ओवर की गेंदबाजी करने के लिए आए हैं नीलेश। आखिरी ओवर की गेंदबाजी करने के लिए आए हैं नीलेश। तीन ओवर के समाप्ति के बाद बाईस, दो विकेट के नुकसान पर। आते ही यहां पे शॉट क्या खूबसूरत जमाया, वाइडिश लॉन्ग ऑन के ऊपर से छह रन, चंदन प्लाईवुड सिक्सर।
ओवर में रन ज़रूर बनेंगे, लेकिन गेंदबाज के पास वो कला होनी चाहिए कि कैसे बचे। वाइड का इशारा, पाँव स्लिप किया। और जब पैर फिसलता है ना तो अच्छा है पैर आपका पिच पे फिसले। जब आप गेंदबाजी करने के लिए आए, लेकिन आप संभल जाए, चोट आपको ना लगे। बस लाइफ में पैर नहीं फिसलना चाहिए, खास करके यंग एज में। वो फिसला तो बहुत मुश्किल है। सेकेंड सेमीफाइनल का टॉस हुआ अम्बेश इलेवन ने टॉस जीत कर गेंदबाजी करने का फैसला। इस बार क्या खूबसूरत तरीके से गेंद को खेला। डीप एक्स्ट्रा कवर के क्षेत्र में गेंद जाते हुए श्रीनाथ ज्वेलर्स चौका आता हुआ चार रन। चौथा ओवर चल रहा है, गियर बदल दिया है बल्लेबाज ने।
मतलबी।
मयूर सेलिस का भी डाउन हुआ है, एक और शॉट। बच्चे का स्पेशली ध्यान दीजिए, फ़ैन चल रहा है, उसके पास ना जाए, ये ध्यान दीजिए। खेलने के लिए अगर आप जाते हैं तो उसको किसी की ज़िम्मेदारी पे छोड़िए, जो ध्यान दे। ये भी शॉट अच्छा है। एक रन मिला, दूसरे रन की मांग। दो रन। गजब की बल्लेबाजी कर रहे हैं यहाँ पर विनीत। रन संख्या पहुँच चुकी है इस समय। 41 पे जो स्कोर चाहिए वो मिल गया। 41 गेंदें कितनी बची हैं? दो। ये ओवर बहुत बड़ा। छ चार छ दो। गेंदबाज को विकेट के लिए जाना ही नहीं है।
वाइड, दबाव है, प्रेशर है, लेकिन अच्छी गेंदबाजी की ज़रूरत है। 42, लेकिन खारघर की टीम इसमें बहुत अच्छी स्थिति में दे रहा है, दुरुस्त है ये बल्लेबाज। स्विप करने की कोशिश, गिर गए, पड़ गए, घूम गए, लेकिन गेंद आई नहीं बल्ले पे। अच्छी गेंदबाजी, एक गेंद है, आखिरी गेंद इस इनिंग की। स्कोर 42, बयालीस, ये बयालीस तिरालीस पे रुकता है, बयालीस बयालीस पे रुकता है, बयालीस छियालीस पे रुकता है, बयालीस अड़तालीस पे रुकता है, बयालीस चौवालीस पे रुकता है। कहाँ रुकता है ये बयालीस? बयालीस वाले तो कहाँ रुकते हैं? ऑफिस में, कारखाने में, अपने जॉब पे जाके रुकते हैं, ज़िम्मेदारी बढ़ जाती है। ये बयालीस स्क्वायर लेके ऊपर से छह रन। अ, अब NAVKAR CHALLENGERS अपने ट्वेल्थ मैन को कमेंट्री बॉक्स में भेज दे, क्योंकि फील्डिंग करते समय आपके पास ट्वेल्थ मैन नहीं थे, लेकिन अब बल्लेबाजी करते समय जिन्हें आप लास्ट में भेजने वाले हो उनको भेजना ही पड़ेगा। आपने नहीं भेजा तो फिर रनों की कटौती हो सकती है, हो सकती है। नहीं नाम, हाँ नाम बताइएगा, नहीं तो फिर कैच वैच में लफड़ा हो जाएगा। NAVKAR CHALLENGERS आपकी तरफ से एक्स्ट्रा प्लेयर कमेंट्री बॉक्स में आ जाए। NAVKAR CHALLENGERS किसी को कुछ पड़ी नहीं है, फिर कमेंट्री बॉक्स की तरफ से कुछ भी कोई दोष नहीं होगा। किसके खाते में रन गया, कौन आउट हो गया, कौन अभी जा रहा है, उसके सारे रिस्पॉन्सिबिलिटी केवल और केवल आपकी होगी।
चलिए, गेंदबाजी करने के लिए जितेंद्र। 49 रनों का लक्ष्य NAVKAR CHALLENGERS के सामने रखा है KHARGHAR XI की टीम ने। अंतिम ओवर जबरदस्त हुआ। अब बल्लेबाज इस समय भाविन और भाविन के साथ जिनेश, भाविन और जिनेश की जोड़ी और मैच स्टार्ट किया जाए अंपायर। 49 रनों का लक्ष्य। आखिरी ओवर बहुत बड़ा हुआ, आखिरी ओवर में बहुत सारे रन आए, नतीजा इतना बड़ा टारगेट मिल गया। पहला दूसरा ओवर शानदार था, लेकिन तीसरे चौथे में रन बने। अच्छी गेंदबाजी है, सिंगल यहाँ पे मिल जाएगा। जी हाँ, हाँ, थ्रो और सटीक होता तो नहीं मिलता ये run. Wide wide plus one, खाता खुला टीम का, खाता खुला NAVKAR CHALLENGERS team का। 49 रन बनाने हैं और चार ओवरों का मुकाबला, यानी कि 24 गेंदे और उनचास रन करने हैं। सेमीफाइनल का मुकाबला। This is first semifinal between NAVKAR CHALLENGERS and KHARGHAR XI. NAVKAR CHALLENGERS won the toss and they decided to bowl first. KHARGHAR XI toss जीत हार करके बल्लेबाजी करते हुए NAVKAR CHALLENGERS के सामने चार ओवरों में उनचास रनों का टारगेट दी है। इस गेंद को टॉस पे आकर के डिफेंसिव होकर के खेला, सिंगल लेते हुए दोनों बल्लेबाज छोर को परिवर्तित करने की कोशिश करते हुए जितेश और साथ में भाविन की जोड़ी मैदान में है।
पटकी हुई ये गेंद ऑफ़ स्टंप पर खेलने की कोशिश, डॉट गेंद होती हुई। आगे निकले बल्लेबाज, गेंद बल्ले पे नहीं आ रही, बल्ला तो चलाना पड़ेगा भाविन को, वो बखूबी जानते हैं। ये 49 रन अगर बनाने हैं, इस मुकाबले को जीतना है तो हर गेंद पे बल्ला चलाना पड़ेगा। लेकिन गजब की बल्लेबाजी किया था खास करके विनीत ने अपनी टीम के लिए। 26 रन बनाए। सीधी उंगली से घी नहीं निकल रहा है, उंगली को बल्कि हाथ को ही टेढ़ा कर दिया। रिवर्स स्वीप खेलने की कोशिश नाकाम होती हुई। देखिए दो वहाँ पर दो जो डॉगी हैं वो भी जाकर के बल्कि नज़दीक से देख रहे हैं। और मुझे लग रहा है विनोद भाई ये जो डॉग है ना उसके आँख का भी ऑपरेशन हुआ मोतियाबिंद का, दूर से उसे मैच नहीं दिख रहा था, इसलिए बिल्कुल नज़दीक से जाकर के देख रहा है कौन बैट्समैन है, विकेट कीपर कौन है। सब परिवार गया है वो। हाँ, जब भी यहाँ पे रात को मैच होता है तो रहते ही अंपायर देखिए उनको भगाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जिस प्रकार सच में कोई बुढ़ा आदमी हो, आंखों का ऑपरेशन हो, उसका बच्चा उसकी उंगली पकड़ करके लेके चलता है, वैसे वो बच्चा छोटा है, उंगली पकड़ करके ही लेके चल रहा है। मैच की बात करते हैं, यहाँ पे पांच रन बन चुके हैं और पहला ओवर समाप्त। एक ओवर की समाप्ति के बाद पांच रन, अठारह गेंदें बची हैं और अठारह गेंदों में अभी भी चौवालीस, फोर्टी फोर रन बनाने की आवश्यकता है। मुकाबला दिलचस्प है, NAVKAR CHALLENGERS और KHARGHAR XI के बीच पहला सेमीफाइनल का यह मुकाबला चलता हुआ। बहुत अच्छे गेंदबाज अब आए हैं हितेश, इनकी गेंदें दिन में नजर नहीं आती थी, रात को क्या नजर आएंगी। बहुत शानदार गेंदबाजी आज किया। हैट्रिक किसने बनाया था आज? आज एक हैट्रिक बनी थी सैंडी की। संदेश, संदीप, सैंडी, तीन नाम आज उनको दिया गया। शॉट अच्छा है लेकिन फील्डर उस ओर है और अच्छा कैच।
ऊपर से मैं भी हॉट।
एक चीज तो प्रूफ हो गया विनोद भाई, स्विमिंग पूल का पानी खारा होता है, नहाने वाला नमकीन अगर हो तो। हाँ, भोजन शुरू हो चुका है, जिसे डिनर आप कहते हैं, डिनर शुरू हो चुका है। और हमारे डिनर के स्पॉन्सर है हानी मेहता जी, राजेंद्र गोल्ड श्रीनाकोड़ा ग्रुप। जो भी डिनर नहीं किए हो जाकर डिनर कर लें। सफलता मिल चुकी है गेंदबाज को। दूसरी गेंद इस ओवर में वो भी विकेट लेते लेते बची तीसरी गेंद थी ये। पहली गेंद डॉट, दूसरी पर विकेट, तीसरी गेंद डॉट होती हुई शानदार गेंदबाजी है खारघर के पास, लेकिन नवकार चैलेंजर्स की टीम को रन बनाने पड़ेंगे। तीसरा और चौथा ओवर विनोद भाई बहुत महंगा पड़ गया, बहुत महंगा पड़ गया। वो कहते हैं ना, सारी उम्र गुजर गई पत्थर को तराशते तराशते, और जब शक्ल यार की बनी तो खरीदार आ गए, खरीदार आ गए। दो ओवर क्या शानदार गेंदबाजी हुई थी, बात करके बिल्कुल खारघर के बल्लेबाजों को रखा गया था, लेकिन उसके बाद विनीत क्या आक्रामक बल्लेबाजी की है, 26 रन लूट लिए आने के बाद। लूट लिए मैं इसलिए कहूंगा क्योंकि दो ओवर में तो रन आ ही नहीं रहे थे। यहां पर मात्र 6 रन स्कोरबोर्ड पे अंकित है। दूसरा ओवर भी समाप्ति की तरफ धीरे धीरे बढ़ रहा है। 4 गेंदें हुई हैं स्कोरर हमारे, बहुत अच्छी स्कोरिंग करते हुए हितांशु, साथ में उनके डिजिटल स्कोरिंग करते हुए रामजीत साहनी, कह रहे हैं अपनी अलग कहानी, नाम रामजीत साहनी। कलाई के सहारे गेंद को मोड़ना चाहते थे मिड विकेट के क्षेत्र में, वाइड मिड ऑन के क्षेत्र में गेंद गई, सिंगल लिया, दूसरे रन के लिए छटपटा रहे हैं बल्लेबाज, लेकिन कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, दूसरा रन यहां पर नहीं मिलेगा। दोदिया प्रकाश कृत्रिम रोशनी में सराबोर होता हुआ ये नारंगी ग्रामस का नारंगी ग्राउंड, नाम नारंगी लेकिन बिल्कुल हरा भरा ये ग्राउंड है।
मुझे विरार की अगर बात किया जाए, सबसे अच्छा ग्राउंड अगर कोई पसंद है तो यही ग्राउंड। फ्लड लाइट्स भी अच्छी है, अंपायरिंग अच्छी होती है, सब कुछ यहाँ पे अच्छा है। और कमेटी जितनी है हमारे नारंगी ग्रामस क्रीड़ा मंडल की, उनका साथ बखूबी मिलता है। स्कोर आठ रन, दो ओवर की समाप्ति के बाद आठ रन। दो ओवर की समाप्ति के बाद जब बल्लेबाजी कर रही थी टीम खारघर तो कितना स्कोर था हमारे स्कोरर एक बार बता रहे हैं, तेरह था।
तेरह।
हाँ
फोर्टी नाइन।
फोर्टी नाइन टू विन है।
बॉलर कौन है बॉलर?
अब यहां से विनीत, विनीत के सामने इस समय बैट्समैन है Nayan. Zero double one Delhi का स्टडी कोड ये इनके खाते में अंकित है। बल्ले पर गेंद ठीक प्रकार से चढ़ी नहीं। हाँ, थ्रो कहां पे जा रहा है? अच्छे फील्डर हैं। जब ये कोई फील्डर घड़ी लगा करके फील्डिंग करता है तो मुझे केवल वेस्ट इंडीज के खिलाड़ी नजर आते हैं। वो वेस्ट इंडीज के अक्सर खिलाड़ी फील्डिंग करते हैं तो घड़ी लगा करके ही। हाँ, आप देख लीजिए, पोलार्ड को देखिए, ब्रावो को देखिए, लोगों को सबको अगर आप देखेंगे, खारघर के पोलार्ड हैं ये, मिड विकेट के क्षेत्र में फील्डिंग करते हुए, नाम है निर्मल, तन भी निर्मल मन भी निर्मल। हाँ, विवियन रिचर्ड्स, वो, वो सब तो बहुत बड़े बल्लेबाज सर। फाइनल के क्षेत्र में खेलना चाहते थे, डीप बैकवर्ड स्क्वायर लेके क्षेत्र में जाते हुए फील्डर भागते हुए सिंगल डबल में तब्दील हो जाएगा। लेकिन जब तीसरा ओवर गतिशील हो, स्कोर बोर्ड पे मात्र चौदह रन हो, तीन गेंदें तीसरे ओवर की हो गई हो, तो कहते हैं ना, ओस के चाट लेने से प्यास नहीं बुझने वाली है। कहते हैं खुशियां, खुशियां कार से नहीं प्यार से मिलती है, और ऐसे मौके पर जीत एक से नहीं चार से मिलती है। और विनोद भाई कहा भी जाता है ना, ज्यादा पेड़ बच्चे कम, जिंदगी में क्या गम, लंबे शॉट रिस्क रन, मैच खत्म, उसी की जरूरत है। कमल भाई फिर से आपका एक बार स्वागत है।
पंद्रह पर स्कोर रुका हुआ, फोर्टी नाइन का टारगेट है। और गेंदें अब कितनी बची हैं? सात। सात पे कितना? सात पे चौंतीस। सात पे चौंतीस। अम्बेश इलेवन भी तैयारी कर रही है। सामने आदेश्वर इलेवन की टीम। अम्बेश इलेवन ने टॉस जीतकर सेमीफाइनल मुकाबले में, दूसरे सेमीफाइनल मुकाबले में गेंदबाजी करने का फैसला किया है। अम्बेश इलेवन की टीम तैयार हो रही है। मंत्रणा, रणनीति सब कुछ वहां पर तैयार होती हुई, लेकिन गेंदबाज यहाँ पे तैयार हैं। विनीत वाइड का इशारा आता हुआ खेलने की कोशिश थी, गेंद बल्ले पे आई नहीं। एक रन इस समय नवकार चैलेंजर्स के खाते में जुड़ जाएंगे। रन संख्या पहुंच चुकी है सोलह पे। निर्मल भाई काफी खुश नजर आ रहे हैं, मुस्कुराहट चेहरे पर है। अब उसे छुपा रहे हैं, दिखा नहीं रहे हैं अभी कि मैच पहले फिनिश हो जाना चाहिए। हाँ हाँ, बल्लेबाज फ्रंट फुट पे आ रहे थे तो गेंद आके पैरों से लिपट गई। और जब कोई पैरों में पड़ जाता है, कहता हमका माफी देता, तो माफी दे दी जाती है। क्या गजब की गेंदबाजी। ओवर समाप्त हुआ। तीन ओवर के समाप्ति के बाद सोलह run. After three over score is sixteen. कितनी गेंद पे कितने रन और चाहिए? छह गेंद और रन कितने? छह पे तैंतीस। कहने को तो छह पे छत्तीस भी बनते हैं, लेकिन छह पे तैंतीस चाहिए। गजब के स्कोरिंग कर रहे हैं रामजीत साहनी, साथ में हितांशु, दो युवा स्कोरर, और अंपायरिंग की जिम्मेदारी इस समय आकाश
भाई आकाश।
भाई आकाश और साथ में हाँ? जतिन मंगेला, दो अंपायर इस समय युवा अंपायर अंपायरिंग की जिम्मेदारी निभाते हुए। हमारे स्कोरर जो नाम बोल रहे हैं, जैसे बोल रहे हैं मैं वैसे ही बोल रहा हूं, मेरा इसमें कोई दोष नहीं है। मैं तो डोंबिवली वाला हूं, विरार से मुझे जाना भी है, इसलिए अगर किसी का नाम उल्टा पलटा आए तो स्कोरर से मिल लीजिएगा आप, मैं तो मुझे जाने दीजिएगा बस। बहुत अच्छा लगता है नारंगी ग्रामस्थ क्रीड़ा मंडल पे आके कमेंट्री करना और विरार अपना घर। बहुत अच्छी गेंदबाजी राजेश, अच्छी गेंदबाजी करते हुए, शानदार गेंदबाजी करते हुए दो गेंदे डॉट करा चुके हैं। जीत की सोधी सोधी खुशबू अब इस समय खारघर टीम को मिल रही है। जिस प्रकार पहली बारिश के बाद मिट्टी की खुशबू होती है, पहली बार मिट्टी के मटके में जब पानी भरते हैं उसकी खुशबू होती है, वही खुशबू इस समय खारघर को भी आ रही है। फाइनल की तरफ दस्तक देती हुई खारघर की टीम, लेकिन नवकार चैलेंजर्स की टीम शायद इससे अच्छा कर सकती थी, उनके पास भी काबिलियत थी वो, लेकिन आज उनके लिए दिन अच्छा घटित नहीं हुआ है।
अभी भी खारघर की तरफ से फील्ड में लगातार तब्दीली की जा रही है, बल्लेबाजों को फंसाने की कोशिश की जा रही है, बांधने की कोशिश की जा रही है। तीन गेंदें बत्तीस रन।
एक सूचना दे दो कि नवकार वाले अगर जाएंगे ना तो यहाँ से खाना खा के ही जाना। स्पेशली।
आ, कोई भी टीम यहां से जो है इस समय बिना खाना खाए नहीं जाएगी। खाना खा करके ही आपको जाना है। यही आपको हमारा साथ निभाना है कि आपको खाना खाकर जाना है। हाँ हाँ, अब तो गेंदबाज सोच रहे होंगे जो लास्ट ओवर में गेंदबाजी किए थे NAVKAR CHALLENGERS की तरफ से कि जो बड़ा रन हमने दे दिया, क्यों वो रन आए।
छब्बीस रन आए।
बहुत अच्छे गेंदबाज वैसे हैं, कभी-कभी जहीर खान के साथ भी वैसा हो जाता, हो गया था। मैथ्यू हेडन, एडम गिलक्रिस्ट सामने जब थे, ये मैच का पार्ट है। लेकिन कैप्टन तो सोच रहे होंगे ना कि काश गेंदबाजी में कुछ और परिवर्तन हुआ होता। खारघर की टीम ने इस मुकाबले को जीत लिया है, फाइनल में प्रवेश कर चुकी है। सेलिब्रेशन होगा बाहर, AMBESH 11 की टीम अंदर, आदेश्वर के बल्लेबाज भी अंदर।